आज हम बनाएंगे जम्मू चॉकलेट यानि की चॉकलेट बर्फी ये आम तोर पर मिलने वाली चॉकलेट बर्फी से थोड़ी अलग होती है और बच्चों की तो ये फेवरेट होती है आज मैं इसे बनाने की बहुत ही आसान रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ और मुझे पुरी उमीद है मेरी इस रेसिपी को देखने के बाद आप इसे आसानी से अपने घर पर बना पाएंगे और मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले चॉकलेट वर्फी बनाने के लिए हमने एक कड़ाई में एक टेबल स्पुन घी को गरम खड़ लिया है इसमें हम मावा डाल देंगे हमने करीब 300 ग्राम मावा लिया है ये 1.5 कप मावा है और इसे हम लगातार चलाते हुए तब तक भूनेंगे जब तक की मावा सॉफ्ट न हो जाए और ग्यास की फ्रेम हम मीडियम कर देंगे मावा सॉफ्ट हो चुका है इसमें हम थोड़ा नीमु कारस एड़ करेंगे हम करीब 2 चूटे चमच नीमु कारस एड़ कर रहे है और इसे लगातार चलाते रहेंगे इसमें चीनी भी एड़ कर देंगे हमने करीब 200 ग्राम चीनी लिए ये सवा कप के करीब चीनी है हम कम मीठे की बर्फी बना रहे हैं अगर आपको थोड़ा तेज मीठा पसंद है तो आप 1 टेबल स्पून चीनी और ले सकते हैं चीनी को हम तब तक चलाएंगे इसे हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे मिल्क पाउडर पूरी तरह मिक्स हो चुका है इसमें हम कोको पाउडर डाल देंगे हमने एक छोटा चमच कोको पाउडर लिया है इसे भी इसमें मिक्स कर देंगे थोड़ा ओरेंज कलर मिक्स करेंगे हमने करीब एक पिंच औरेंज फूट कलर एड़ किया है हम इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे अगर आप फूट कलर ना डालना चाहें तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं लेकिन फूट कलर डालने से इसमें चॉकलेट बर्फी का ऑथंटिक लुका जाएगा और हमारी बर्फी ज्यादा सुन्दर दिखेगी हमने कलर को भी इसमें अच्छी तरह से मिला लिया है आप देख सकते हैं इसका थोड़ा ब्राउनिश कलर हो चुका है और बस हम इसे एक दो मिनट ओर चलाएंगे और हमारी बर्फी जमने के लाएक तयार हो जाएगी आप देख रहे हैं कि गी छोड़ने लग गया मिक्स्चर हम गैस बंद कर देंगे और एक प्लेट पर गी लगाकर इसको मिक्स्चर को उस पर पहला देंगे बर्फी जमने के लिए हम एक प्लेट लेंगे अच्छी तरह से ग्रीज कर लेंगे रहेंabil हम इस फ्ला पहला देंगे कि अपैब दबा देंगे और फ्रफी थोड़ी पतली होती है तो हम इसे पतला-पतला फैलाएंगे इसे थोड़े खर्ट बुजे के बीच से गार्निशिंग कर देंगे इसे थोड़ा दबा 10-0 अब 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 हम इसे चोटे चोटे पीसीज में काट लेंगे और इसे सैट होने में दो घंटे का समय लगा है इस चॉकलेट बर्फी को छोटे पीसिज में काटा जाता है तो हम चाकू की हेल्प से इसे छोटे-छोटे पीसिज में काट लेंगे हमने सारी बर्फी को छोट-छोटे पीसिज में काट लिया है हम इस चाकू की सायता से आराम से उठाएंगे किनारे को इसको हलका सा प्रैशर देके सारे पीसी को हम चाकू की सायता से इसी तरह से निकाल लेंगे हमारी चॉकलेट बर्फी सर्फ करने के लिए बिल्कुल तैयार है ये बहुत ही टेस्टी लगती है और खास तोर से बच्चों को ये बहुत ज़ादा पसंद आती है और इसे आप 8-10 दिन तक के लिए बना कर स्टोर कर सकते हैं आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा? अपने व्यूज मेरे साथ जरूर शेर कीजिए